जय भोलेनाथ, हर हर महादेव। आप सभी को महाशिवरात्रि की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को दिखाने वाली हूँ कि महाशिवरात्रि के दिन हम किस प्रकार भगवान शिव शंकर का और माता गौरी का गठबंधन करें। इस गठबंधन को करने से विवाह संबंधी सभी समस्याएं दूर होती हैं और ये गठबंधन आप घर पर भी कर सकते हैं और मंदिर में भी। तो देखिए, इसके लिए सबसे पहले हमें एक पात्र ले लेना है और उस पर मैंने यहाँ पीले चंदन से स्वास्तिक बनाया है। आप सफ़ेद चंदन से भी स्वास्तिक बना सकते हैं। और इस तरह से एक पात्र के ऊपर हमें बेलपत्र रख लेना है और बेलपत्र का खुरदुरा भाग हमें नीचे रखना है और चिकना भाग ऊपर। तो देखिए, यहाँ मैंने पार्थिव शिवलिंग और माता गौरी का निर्माण किया है, इसीलिए ये पात्र रखें जिससे ये गले नहीं, क्योंकि मिट्टी की मूर्तियों का गलने का डर ज़्यादा रहता है क्योंकि हम अभिषेक करेंगे। तो इस तरह से देखिए, हम माता गौरी को और भगवान शिव शंकर को विराजित कर लेंगे और सबसे पहले जलाभिषेक करेंगे। इस जल में आप गंगा जल जरूर मिला लें। और इसके बाद देखिए, यहाँ पंचामृत से अभिषेक कर रही हूँ मैं। पंचामृत में दूध, दही, घी, शहद, शक्कर, ये पांचों चीज़ों को मिला लिया है। आप चाहें तो पांचों चीज़ों से अलग-अलग भी अभिषेक कर सकते हैं। इसके बाद फिर से शुद्ध जल से हम अभिषेक कर लेंगे। और इसके बाद ये जो जल है ये आप किसी भी अपने पौधे में डाल दें, खाली तुलसी के पौधे में ना डालें इस जल को। तो देखिए, अगर आपके पास शिवलिंग है और माता गौरी की मूर्ति है तो आप उनका भी इस तरह से पूजन कर सकते हैं। देखिए, अभिषेक के बाद अब हमें श्रृंगार भी करना होता है। तो यहाँ मैं हल्दी, चंदन, रोली ये सभी चीज़ें समर्पित कर दूंगी। क्योंकि महाशिवरात्रि के दिन ही भगवान शिव शंकर का और माता पार्वती का विवाह हुआ था, इसलिए आज के दिन आप शिव शंकर पर हल्दी और रोली समर्पित कर सकते हैं। वैसे बाकी दिनों में ये चीज़ें नहीं चढ़ाई जाती हैं शिव शंकर पर। इसके बाद देखिए, हमने अक्षत समर्पित कर दिए हैं और बेलपत्र को चंदन से टीक कर चिकने भाग को टच करते हुए हमें भगवान शिव शंकर पर और माता गौरी पर समर्पित कर देना है। इसके बाद जो भी भोलेनाथ की प्रिय चीज़ें हैं, जैसे धतूरा और ये मदार का पत्ता, बेलफल, भांग, इनमें से जो भी आपको मिल जाए वो आप समर्पित कर सकते हैं। और वरना सिर्फ बेलपत्र अगर मिल जाए तो वो भी काफ़ी है। इसके बाद सफ़ेद फूल भगवान शिव शंकर को और माता पार्वती को यहाँ लाल गुलाब का फूल समर्पित करते हुए मैंने जनेऊ समर्पित कर दिया है और वस्त्र रूपी कलावा, और माता को मैंने यहाँ लाल चुन्नी समर्पित की है। इसके बाद काले तिल और अबीर मैंने समर्पित कर दिया है शिवलिंग पर। और गुलाल जरूर अर्पित करें आप आज के दिन भगवान शिव शंकर को और माता गौरी को। और इसके बाद देखिए, मेहंदी लगा देंगे हम इस तरह से माता गौरी को और कुछ सुहाग की सामग्री भी आप भेंट करें जितना हो सके। इसके साथ ही हम सुगंध अर्पित कर देंगे। तो चलिए अब देख लेते हैं कि गठबंधन हमें किस प्रकार से करना है। तो आपको लाल और पीला कलावा जो मिक्स आता है वो ले लें आप, वरना लाल अलग और पीला अलग उनको एक साथ कर लें। और इस तरह से जो छोर है वो माता गौरी के साइड हमें रखना है। और देखिए, इस तरह से घुमाते हुए आपको सात बार फेरे ये करने हैं कलावे से पूरे।
और महाशिवरात्रि के दिन इस गठबंधन को करने से हमारा दाम्पत्य जीवन सुखमय रहता है। और अगर किसी के विवाह में अड़चन आ रही है या कोई मनचाहा जीवन साथी पाना चाहता है तो आप महाशिवरात्रि के दिन इस उपाय को करें। इस उपाय को आपको भगवान शिव शंकर की मूर्ति और माता पार्वती की मूर्ति के साथ ही करना है। फोटो में आप ये उपाय नहीं कर सकते हैं। और ये जो भी कलावा बचेगा उसे आपको तोड़ना नहीं है, वहीं पर छोड़ दें आप, चाहे मंदिर में करें या घर पर। आशा है वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक शेयर कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो मिलते हैं आप सभी के साथ इसी तरह के अन्य वीडियोज़ में। तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।